गाइज अगर आपके पास भी एक क्यूट सा प्यारा सा खरगोश है और आप उसे बहुत प्यार से रखते हैं तो ये जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि आपका खरगोश आपसे प्यार करता है या नहीं। आज हम लोग इस वीडियो में ऐसे ही 12th clear sense के बारे में बात करने वाले हैं। गाइज वीडियो को फुल वॉच करना क्योंकि इस वीडियो से आज आपको काफ़ी कुछ नया और अलग देखने और सीखने को मिलने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आरके मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं रैबिट से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहाँ रैबिट से रिलेटेड कुछ न कुछ नया देखने और सीखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइज अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपको 100% पता लग जाएगा कि आप एक अच्छे Owner हैं या फिर बुरे। तो आइए गाइज नंबर वाइज जान लेते हैं। नंबर 1, गाइज अगर आप अपने खरगोश को अपने आसपास रखकर सोते हैं और वो भी आपके आसपास ही आकर सोता रहता है और जब उसे आपसे कुछ कहना होता है या आपको जगाना होता है तब वो आपको हल्का हल्का काटने लगता है, तब आपको उसे मारना पीटना बिल्कुल भी नहीं है। आपको समझ जाना है कि वो आपसे कुछ कहना चाह रहा है या कुछ कह रहा है, तब आप उसे अपने गोद में उठाकर उसे अपने हाथों से कुछ खिलाएं, उसे थोड़ा पेटिंग करें, प्यार करें। गाइज ये भी एक अच्छे Owner होने का 100% क्लियर साइन है। नंबर 2, गाइज अगर आप अपने खरगोश को अपने हाथ से कुछ खिलाना चाहते हैं और वो खाने भी लगता है, उसको लेकर भागता नहीं है, आपके हाथ से ही खाता है, तब आपको समझ जाना है कि आपका खरगोश आपसे बहुत प्यार करता है। ये भी एक क्लियर साइन है अच्छे Owner होने का। नंबर 3, गाइज अगर आपका खरगोश आपसे प्यार करता है तो वो खुद ही बार बार आपके पैरों के आसपास आकर चक्कर लगाएगा और कोशिश करेगा कि आप उसे गोद में उठाएं, तब भी आपको समझ जाना है कि आपका खरगोश आप पर बहुत भरोसा करता है क्योंकि आप एक अच्छे Owner हैं। नंबर 4, गाइज अगर आपका खरगोश आप पर भरोसा करता है तो आप उसे जहां भी प्यार से रख देंगे वहीं पड़ा रहेगा, चाहे सीधा रखें या फिर उल्टा करके, जैसा कि गाइज आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तब भी आपको समझ जाना है कि आप एक अच्छे Rabbit Owner हैं। नंबर 5, गाइज जब आपका खरगोश आपको देखकर उछलने कूदने लगे और जहां रहता है वहीं आपके पास आने के लिए पिंजरे में पंजे वगैरह मारने लगे, तब आपको समझ जाना है कि आपका खरगोश आपसे बहुत प्यार करता है और आप एक अच्छे Owner हैं।
नहीं लेके आओ नहीं घरवा।
नंबर 6, दोस्तों आप सबको तो अच्छे से पता ही है कि खरगोश प्यारा और क्यूट होने के साथ साथ एक बहुत ही डरपोक जानवर भी होता है जो किसी पर भी आसानी से भरोसा नहीं करता है। लेकिन अगर आपका खरगोश आपके बुलाने पर तुरंत आ जाता है, आपको देखकर उछलने कूदने लगता है, तब भी आपको समझ जाना है कि आपका खरगोश आपसे बहुत प्यार करता है और आप एक बहुत ही अच्छे Owner हैं। नंबर 7, गाइस अगर खरगोश अपने मुंह को किसी चीज पर रगड़ते हैं तो समझो कि खरगोश उस पर अपना हक जता रहे हैं। और अगर ऐसे में आपका खरगोश आप पर भी, आपके हाथ पर, पैर पर, आपकी बॉडी के किसी भी हिस्से पे अपने मुंह को रब करता है, रगड़ता है, तब आपको समझ जाना है कि आपका खरगोश आप पर अपना हक जता रहा है, आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है और एक अच्छे Owner होने का यह भी एक बहुत ही क्लियर साइन है। नंबर 8, गाइज अगर आप अपने खरगोश को गोद में उठाते हैं तब वो अपने दांतों को किटकिटाता है, तब आपको समझ जाना है कि आपका खरगोश आपसे बहुत प्यार करता है और आप एक अच्छे Rabbit Owner हैं। और अगर वो इसके उल्टा करता है कि आप उसे गोद में उठाते हैं तो वो आपके गोद से भागना चाहता है और आपको तेज बाइट कर देता है, आपका ब्लड निकलने लगता है, तब आपको समझ जाना है कि वो आपसे नफरत करता है और यह एक बहुत ही बुरा Rabbit Owner होने का संकेत है। नंबर 9, गाइज अगर खरगोश ग्रुप में होते हैं या जोड़े में होते हैं तो वो एक दूसरे को चाट कर अपनी खुशी जाहिर करते हैं, एक दूसरे की फीलिंग को समझते हैं। लेकिन जब वो अकेले अपने ऑनर के पास होते हैं और बहुत खुश होते हैं तब भी वो अपने ऑनर को चाट कर अपनी खुशी जाहिर करते हैं। अगर आपका खरगोश भी आपको चाटता है तब आपको समझ जाना है कि वो खुश है और आप पर बहुत ज्यादा भरोसा करता है और आप एक अच्छे Rabbit Owner हैं। नंबर 10, गाइज अगर आपका खरगोश आपसे प्यार करेगा तो आप जहां भी रहेंगे वो हमेशा आपके आसपास ही आकर बैठेगा, सोएगा और खेलेगा। लेकिन अगर वो ऐसा नहीं करता है और आपको देखकर कहीं कोने में दुबक कर छुपने की कोशिश करता है, बैठ जाता है, तब आपको समझ जाना है कि आपका खरगोश आपसे प्यार नहीं करता है। एक बुरे ऑनर होने का संकेत है। नंबर 11, गाइस जब खरगोश किसी शिकारी जानवर को देखकर डर जाता है या घबरा जाता है तब अगर वो भागकर आपके पैरों के नीचे या आपके आसपास ही छुपने की कोशिश करता है तब भी आपको समझ जाना है कि वो आप पर पूरा भरोसा करता है। ये भी एक अच्छे ऑनर होने का संकेत है। नंबर 12, गाइस अगर आप अपने खरगोश को चाहे जैसे पकड़ते हैं, उसे परेशान करते हैं, उसके मुंह को, दांतों को छूते हैं, उसे चाहे जैसे अपने गोद में रखते हैं और वो पड़ा रहता है, आपको कभी भी बाइट नहीं करता है, तब भी आपको समझ जाना है कि आपका खरगोश आपसे बहुत ज्यादा प्यार करता है और आप एक बहुत ही अच्छे Rabbit Owner हैं। तो गाइज अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया होगा तो आपको पता चल ही गया होगा कि आप एक अच्छे ऑनर हैं या फिर बुरे। बाकी गाइज आपका रैबिट आपके साथ कैसा बिहेव करता है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। और गाइज रैबिट से रिलेटेड किसी भी अन्य जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो गाइज I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हम आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल, जेन्युइन और नॉलेजेबल वीडियोज लेकर आते रहेंगे। जय हिंद।